Hello friends, welcome back to CG JOB EDUCATION. साथियों, जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको शिक्षक भर्ती से जुड़ी पल पल की अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। देखिए, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती 2023 की हम बात कर रहे हैं साथियों। कंप्लीट एनालिसिस आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा बहुत कठिन होगा, तैयारी में जी जान लगा दो साथियों। जी हाँ, ये बिल्कुल सच बात है। शिक्षक भर्ती जो होने वाली है हमारे प्रदेश में, जो कि बारह हजार, बारह हजार चार सौ नवासी पदों पर होना है, तो ये परीक्षा साथियों बहुत ज़्यादा कठिन होने वाला है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं, आप सभी साथी जान रहे हैं, जितने भी परीक्षाएं अभी वर्तमान में संचालित हो रही है, जैसे अभी तत्कालिक में एग्जाम हुआ है आपका सीजीपीएस, सीजीपीएससी 2023 में अभी जो एग्ज़ाम हुआ है उसको आप देख सकते हैं। उस पर तरह-तरह के फन्नी कमेंट भी आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा कठिन है होने की वजह से। तो साथियों, ये केवल बात सीजीपीएससी की ही नहीं, बल्कि जितने भी एग्ज़ाम आपको व्यापम के माध्यम से देखने को मिलेंगे। भले आपको लगता है कि कोई भी परीक्षा सरल है, ऐसा नहीं है। इस बार देखो, इस बार की जो परीक्षाएं हैं बहुत कठिन होने वाला है, और इसके कठिन होना तो एक कहना चाहिए होगा ही। दूसरी बात यह भी है, कट ऑफ भी आपका 5 नंबर से 8 नंबर तक बढ़ने की भी उम्मीद है। जी हाँ, क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं साथियों, देखिए इसके पीछे रीजन भी है। कट ऑफ इस बार 5 से 8 अंक बढ़ने वाला है। इसके पीछे मैं रीजन ये बता रहा हूं आप सभी को। पिछली बार अर्थात जब 2019 में शिक्षकों की भर्ती आई थी साथियों, किसी को सिलेबस पता नहीं था कि क्या-क्या रखने वाले हैं व्यापम द्वारा सिलेबस में, कुछ भी पता नहीं था। सिलेबस जारी किया गया, एग्जाम की जो डेट्स जारी किया गया, 3 माह लगभग 100 दिन में एग्जाम हो गया। अब 100 दिन में बुक बनाने वाला क्या पट उसमें डाले, तैयारी करने वाला कौन-कौन से जगह से तैयारी करे, ये चीजें क्लियर नहीं था। लेकिन ये जो सिलेबस बना हुआ है शिक्षक भर्ती का 2019 से बना है, आप सभी जानते हैं भाई, शिक्षक भर्ती पुरानी वाली है ना। और अभी जो 2023 में जो सिलेबस हो रहा है या बना हुआ है, कहना चाहिए 2019 ही है। तो आप मान के चलो जो शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं ना, वो 2019 से ही उसके पास सिलेबस है, वो जी जान लगा दिया है मेहनत में। अर्थात वो इन 2 सालों में, दो क्या तीन से चार साल हो गया, इन तीन से चार सालों में जो शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहा है साथियों, वो कितने सारे स्टडी मटेरियल अपने पास रखे होंगे, आप खुद सोच सकते हैं। तीन से चार सालों से मैं ये बिल्कुल सच कह रहा हूं, आप देखेंगे जो फर्स्ट ईयर में चाहे बीएड हो या डीएड हो, जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया था वहीं से वो स्टार्ट करना शुरू कर दिया है। मैं बहुत सारे साथियों को जानता हूं जो कि शुरू से अपनी जो एक कहना चाहिए एक रास्ते हैं वो क्लियर रखे हुए हैं कि मुझे शिक्षक भर्ती की तैयारी करना है और सिलेबस भी पहले से मौजूद है, उसी के अकॉर्डिंग वो पढ़ते जा रहा है पहले से। तो बिल्कुल साथियों, सबके पास तीन साल पहले से सिलेबस मौजूद है। ये सबसे बड़ी वजह बनेगी कि कट आप सबसे हाई जाएगा इस बार। दूसरी बात, सहायक शिक्षक की हम बात करें तो जो आर्ट वाला साथी है, ठीक है, जो आर्ट वाले साथी हैं वो भी जी जान लगा रहे हैं। पिछली भर्ती में भले ही उन लोगों को अवसर नहीं मिल पाया क्योंकि विषय बाध्यता हुआ था, लेकिन इस बार विषय बाध्यता खत्म है तो आर्ट वाले साथी पहले वाले सिलेबस के अकॉर्डिंग लगे हुए हैं, क्योंकि उसी दौरान जब 2019 में शिक्षक भर्ती आई थी साथियों, तो सबको सुनने में आ रहा था कि आर्ट वाले की भी वैकेंसी आएगी, तो वो आर्ट वाले साथी जी जान से पहले से लगा लिए थे। तो बिल्कुल अब वो भी दिन रात एक कर रहे हैं। तो हर एक प्रयास कट आपको बढ़ा रहा है, हर एक प्रयास, तो बिल्कुल कट आप बढ़ेगा साथियों। तीसरी बात इस बार यह भी है कि बहुत सारे जो साथी है इस बार टीटी के एग्जाम क्लियर कर चुके हैं। भाई 80% से भी ज्यादा हो जाएंगे प्राइमरी की अगर हम बात करें, क्योंकि इस बार बहुत ही सरल प्रश्न आया हुआ था, जो पेपर में बैठा है वो 80-90 इजली लेकर आया हुआ है। तो इस बार कट ऑफ भी इसलिए बढ़ेगा क्योंकि टेट में लाखों कैंडिडेट उत्तीर्ण हुए हैं और जो कैंडिडेट उत्तीर्ण हुए हैं वो भी क्या है, कंपटीशन में जमकर मुकाबला करेंगे। तो ये भी एक बड़ी वजह है साथियों कि आपका शिक्षक भर्ती जो परीक्षा है उसमें कट ऑफ भी बढ़ेगा और पेपर हार्ड भी होने वाला है। सीजीपीएससी सबके दिमाग भ्रष्ट कर दिया था, बहुत टफ लेवल का एग्जाम आया हुआ था, क्वेश्चंस आए हुए थे, उस पर इतना कमेंट और फनी जो इमेजेस आप सभी ने देखा होगा सबके स्टेटस में लगा हुआ था, क्योंकि सीजीपीएससी की जो कठिनता का स्तर है अचिंतनीय रहा है। तो बिल साथियों आप उसी को मानकर चलिए, यदि आप इजी वे में तैयारी कर रहे हैं, ऊपरी ऊपर तैयारी कर रहे हैं, तो अपनी तैयारी को डीप रखें, अपनी तैयारी को और गहराई की ओर लेके जाएं, क्योंकि शिक्षक भर्ती कठिन स्तर के आएंगे। ऐसा मैं इसलिए भी बोल रहा हूं, आपने देखा होगा अन्य राज्य जो कि भाजपा शासित है वहां राष्ट्रीय शिक्षा नीति होने की वजह से ऑलरेडी कठिन होते जा रहा है। हमारे यहाँ कांग्रेस शासित है तो भाई वो एक ही एग्जाम, एग्जाम से यदि आपका चयन कर रहा है तो निसंदेह वो कठिन परीक्षा लेगा ही। ठीक है, ये तमाम जो बिंदुएं हैं शिक्षक भर्ती के एक कहना चाहिए स्तर की ओर ही इंगित करता है। तो बिल्कुल आप अपनी जो तैयारी है बहुत अच्छे से करें। आप कभी ये ना सोचें कि आरक्षण की वजह से भर्ती नहीं आएंगी, वॉट एवर जो भी है, है ना भाई, लेकिन तैयारी अपना जारी रखें। मैं हमेशा यही कहूँगा, तैयारी का स्तर बढ़ाएं, वो चीज़ें पढ़ें जो चीज़ें अभी तक आप छोड़ रहे हैं। कुछ भी आ सकता है, सोचना भी मुश्किल रहता है। तो बिल्कुल तैयारी जारी रखें। इस वीडियो में ज़्यादा हम चर्चा नहीं करेंगे साथियों, एक बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी के साथ कि आप अपनी तैयारी बेहतर कर रहे हैं और, और भी बेहतर करें, इसी शुभ कामनाओं के साथ इजाज़त दीजिए। जय हिंद।